हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं हूं किशोर तेजवानी। अरे सर थोड़ा राइट साइड तो आइए। मैंने बोला अच्छा अच्छा इतना ठीक है, नहीं सर और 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 ठीक है ठीक है ठीक है इतना नहीं नहीं अभी भी परफेक्ट नहीं है, इतना इतना ठीक है। हाँ तो मैं हूं किशोर तेजवानी, आप लोगों का मैथमेटिक्स मेंटोर। स्वागत करता हूं आपका आपके ही अपने Magnet Brains में, जो प्रोवाइड करता है 100% quality of free education kindergarten से लेकर क्लास ट्वेल्व तक। अगर आप लोग CBSE बोर्ड से हैं, यूपी बोर्ड से, दिल्ली बोर्ड से, बिहार बोर्ड से, राजस्थान बोर्ड से या फिर एमपी बोर्ड से, तो आप लोग पढ़ सकते हैं एकदम फ्री। साथ ही साथ आपको मिल जाते हैं यहाँ पर ढेरों सारे प्रैक्टिस क्वेश्चन, जिनकी मदद से आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हो और बढ़िया बढ़िया नंबर लेकर आ सकते हो। इतना ही नहीं, अगर आप हमारे ई बुक्स या E-Notes को अवेल करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डलवा दिया गया है, आप वहां से जाके अवेल कर सकते हैं। सर जब आप आए थे तो सर यहां पर एकदम खड़े हुए थे, यहां से आपने इंट्रो दिया, फिर जब हमने राइट बोला तो आप ऐसे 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 मुड़ गए, फिर रुक गए, फिर राइट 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 मुड़ते आ रहे, तो मुझे बताया ही नहीं ना आप लोगों ने कि कहां मुड़ना है। अरे भाई बात को समझना, मैंने यहां से अपनी जर्नी शुरू करी, ठीक है, अब मैं यहां पर खड़ा हूंगा। अब आप बोल रहे हैं सर आप तो हमेशा यहां से शुरू करते हो सर, सेंटर से। अच्छा ठीक है, तो हमने राइट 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 बताया। सर मतलब आप हमें कुछ ना कुछ तो समझाना चाह रहे हो, यहां पर कुछ ना कुछ लोचा लग रहा है। मैंने बोला बिल्कुल सही बोल रहे हो आप लोग। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं class 9th mathematics coordinate geometry, जो कि आपका चैप्टर नंबर थर्ड है। इसमें हम बात करेंगे chapter overview और introduction की। तो यहां पर आपको सबसे ज्यादा जो यूज आता है coordinate geometry का, अगर मैं डेली लाइफ एग्जांपल की बात करूं तो, तो सबसे ज्यादा यूज आता है भैया रोड को कहां आर पार करने में। साथ ही साथ अगर कभी अपन उलझ जाते हैं तो गूगल मैप्स की मदद लेते हैं। गूगल मैप्स बताता है भैया 500 मीटर बाद लेफ्ट ले लो, 200 मीटर बाद राइट ले लो, 100 मीटर बाद अंदर चले आओ भैया गली में, है ना, दुकान पड़ेगी एक। अरे सर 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 ऐसा तो नहीं बताता सर। बिल्कुल सही, ऐसा नहीं बताता, बस वो इतना बताता भैया सीधा चले आओ, लेफ्ट चले आओ, राइट चले आओ और आगे तक जाते जाओ, फिर यहां पर ऐसा होगा वैसा होगा। ये गूगल मैप्स बता देता है, रास्ता बताता है। गूगल मैप्स ही क्या है भैया, एक एप्लीकेशन है किसका, coordinate geometry का। समझ गए बात को? अब अगर आप लोग मेरे घर पे आना चाह रहे हो, लेकिन आपको मैंने बोला भैया कि इस जगह पे आके मेरे को कॉल कर देना, क्योंकि इस जगह पे आके अब आप आगे तक बिल्कुल नहीं आ पाओगे मेरे घर पे। हाँ वो ठीक है कि जीपीएस के थ्रू आज अगर मैं सीधा आपको लोकेशन भेज दूंगा व्हाट्सएप पे, तो आप सीधा मेरे घर पे आके कूद जाओगे, है ना, मैं जानता हूं। लेकिन पहले के टाइम पे क्या होता था भाई, पहले के टाइम पे तो फोन करते थे, हाँ भाई मैं यहाँ पे खड़ा हूं, अब पता कहाँ पे आना है। बोले सर यहाँ से एक काम करो, थोड़ा सीधा सीधा जाओ, हाँ ये दुकान पड़ी, हाँ इधर से लेफ्ट ले लो, ठीक है लेफ्ट ले लिया, चलो अब दूसरी गली, अरे पहली नहीं पहली नहीं, दूसरी गली में मुड़ना है, और दूसरी गली में हाँ आजा आजा आजा, सीधा सीधा चल चल चल, पांचवें नंबर का घर है, तो एक छोड़ो, दो छोड़ो, तीन छोड़ो, चार छोड़ो, पाँचवें नंबर का घर है किशोर सर, मैं हम आ गए। तो बस यही चीज है coordinate geometry का। और आप लोग मुझे कमेंट में जरूर ये बताओ कि आपने ये आवाज कहां सुनी है, take the next right and then turn left, जल्दी से कमेंट में बताओ। तो जब तक हम लोग शुरू करते हैं हमारा chapter number 3 coordinate geometry बढ़िया तरीके से। चलो चलो चलो, अब सबसे पहले तो सर इस चैप्टर का माइंड मैप क्या होने वाला है? बोले तो सर इस चैप्टर को आप कैसे चलाओगे? मैंने बोला भैया समझो, chapter overview समझो। सबसे पहले तो हम लोग कवर अप करेंगे अपना introduction पार्ट, जिसमें हम समझेंगे पहले तो कि coordinate geometry क्या होता है। वो आज ही है, introduction पार्ट आज ही है, है ना, ठीक है सर। फिर उसके बाद बात करेंगे एक्सरसाइज 3.1 की, जो कि आपकी डायरेक्टली एक्सरसाइज है, इस बीच एग्जांपल नहीं है। अच्छा, उसके बाद हम लोग समझेंगे कार्टेशियन सिस्टम को, ठीक है ठीक है ठीक है सर। फिर हम लोग सॉल्व करेंगे कुछ एनसीईआरटी के एग्जांपल्स। एनसीईआरटी के एग्जांपल्स को सॉल्व करने के बाद हमारी हो जाएगी एक्सरसाइज 3.2। अच्छा सर, ये चैप्टर ना बहुत ज्यादा छोटा है, बहुत ही ज्यादा छोटा है, बहुत ही जल्दी जल्दी क्या कर लेंगे हम इनको कवर कर लेंगे। और सर और सर और सर हमेशा की तरह आप वादा कर रहे हो ना किशोर सर कि यहां पर नहीं, आप यहां पर ही बैठ पाओगे। मैंने बोला भैया बिल्कुल, इस बार टेंशन लेने की बात नहीं है, इस बार यहां पर भी बैठ जाएगा, साथ साथ यहां पर भी बैठ जाएगा, दिक्कत नहीं लेने का, है ना, ठीक है सर। एक्सरसाइज 3.2 होने के बाद हम लोग इसकी समरी भी देख लेंगे एक बार में, ताकि हमारा पूरा चैप्टर क्या हो जाए, एकदम से क्या हो जाए भैया, रिवाइज कर ले हम लोग। अच्छा, अरे फिर सर आपका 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 बढ़िया तरीके से एमसीक्यू आ जाएगा। अच्छा, कोई जल्दी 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 अभी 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 क्वेश्चन नंबर कितने से लेकर क्वेश्चन नंबर कितने तक आएंगे, कितने क्वेश्चन होने वाले इस बार एमसीक्यू में, जल्दी जल्दी बताओ। उसके बाद फिर आ जाएगा आपका एमआईक्यू, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। उसके बाद हम लोग बात करेंगे भैया इसके कंप्लीट चैप्टर रिवीजन की। इतना हो गया, इतना हो गया ना, बढ़िया तरीके से स्क्रीनशॉट लेते जाओ भैया, क्योंकि चैप्टर को कैसे चलाना है वो है ही है। अच्छा सर, तो सर इतना अपने को क्या करना है, इतना ही बस पढ़ना है अपने को, ऐसे ही पढ़ना है। चलो सर तो शुरू करते हैं सर। सर introduction पार्ट से शुरू करते हैं। अच्छा, अब मैं आपको एक बात बताता हूं, ये जो coordinate geometry है ना, ये आपको भी मालूम है और मुझे भी मालूम है कि भैया ये कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं किसका पार्ट है भैया, ज्योमेट्री का पार्ट है, ठीक है। अब यहां पर आपको सबसे पहले कुछ कुछ चीजों का मतलब मुझे बताना पड़ेगा। अगर हम लोग coordinate geometry शुरू कर रहे हैं, है ना, तो coordinate geometry शुरू करने से पहले आप मुझे मतलब बताओ कुछ कुछ चीजों का। आप, आप मुझे ये बताओ कि भैया ये ग्राफ क्या होता है यार, ये ग्राफ क्या होता है, थोड़ा जल्दी से बताओ कि ये ग्राफ क्या होता है। ये ग्राफ के बारे में तो मैंने कभी सुना ही नहीं है, है ना। ग्राफ बताओ। अच्छा, ग्राफ बताने के बाद आप मुझे जरा एक्स वाई एक्सिस बताओ यार, ये क्या होती है, अगर मैं आपसे पूछूं coordinate geometry में, क्योंकि ग्राफ का तो इस्तेमाल होगा थोड़ा बहुत, लिटिल बिट, लेकिन हाँ वो जितना भी यूज है ना पूरा चैप्टर से ही रिलेटेड है। अब अगर मैं आपसे पूछूं भैया ये ग्राफ क्या होता है, और अगर मैं आपसे पूछूं भैया ये कोऑर्डिनेट एक्सिस कोऑर्डिनेट सिस्टम क्या है, तो आप बोलोगे सर ये ग्राफ कुछ ऐसा होता होगा सर एक्स एक्सिस और सर वाई एक्सिस, सर ये भी आपने गलत बताया, चलो सर वाई एक्सिस ये एक्स एक्सिस, तो आप ऐसे करके डिफाइन कर दोगे। नहीं भाई, coordinate geometry को हम लोग यूज कहां करते हैं? coordinate geometry को हम लोग अगर डेली लाइफ के एग्जाम्पल से समझें तो हम लोग coordinate geometry को यूज कहां करते हैं वो समझो। जैसे कि मानो मैंने यहां पर एक पॉइंट बनाया, समझना बहुत ज्यादा ध्यान से समझना। मैंने यहां पर क्या किया, मैंने यहां पर एक पॉइंट बनाया। आपको थोड़ा बड़ा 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 दिखाने के चक्कर में ये वाला पॉइंट मैंने क्या किया, यहां पर बनाया। ये क्यों बन गया? चलो छोटा पॉइंट बोल रहे हो क्या, छोटा पॉइंट बना देते भाई, ये बनाया पॉइंट। अच्छा, अब मुझे यहां से, मुझे यहां से वो पॉइंट तक पहुंचना है। कैसे पहुंचूं? मैं तो अपनी जर्नी कहां से शुरू करूंगा भैया, ये रेड वाला मैं हूं, यहां से शुरू करूंगा मैं तो अपनी जर्नी, ठीक है, ठीक है सर। अब मुझे यहां से कहां पहुंचना है, इस पॉइंट तक पहुंचना है। सर कितनी सिंपल सी बात है सर, पहुंचा दो सर, सीधा सीधा पहुंचा दो, लो पहुंच गए सर, तालियां सर, तालियां तालियां। मैंने बोला भाई ऐसे थोड़ी ना डिस्क्राइब करते किसी भी चीज को, कैसे डिस्क्राइब करते हैं फिर सर? देखो, अगर आपको इधर से उस पॉइंट तक पहुंचना है तो आप किसी को क्या बताओगे, किसी को कैसे बताओगे भैया? अगर आपका घर कहीं यहां पर है और मेरा घर यहां पर है, आपका घर यहां पर है, मेरा घर यहां पर है, और अगर आप अपने घर से मेरे घर आना चाह रहे हो तो मैं कैसे बताऊंगा? आप मुझे, ये रेड वाले आप हो, है ना, ये रेड वाले आप हो, वो वाला कलर में हूं, ठीक है। अब आप यहां से मुझे फोन कर रहे हो, आप मुझे यहां से फोन कर रहे हो, हेलो किशोर सर। मैंने बोला हाँ कौन? अरे सर सर पहचाना नहीं, आपका स्टूडेंट। मैंने बोला हाँ हाँ वही ना जो Magnet Brains, हाँ हाँ सर बिल्कुल मैं वही हूं। मैंने बोला ठीक है भैया बताओ क्या हुआ। बोले सर मैं आना चाह रहा हूं आपके घर पे। मैंने बोला अभी इसी वक्त मैं तो सो के उठा हूं। बोले हाँ सर अब तो मैं आ गया हूं क्योंकि यहां पर हूं, आप बताओ मुझे कहां पे आना है। मैं बोलूंगा भाई ठीक है ऐसे आ जाओ फटाफट, आ जाओ यहां पर आ जाओ, सीधा आ जाओ, सीधा आ जाओ। ऐसा बोलूंगा क्या आपको? आप तो और उलझ जाओगे ना भाई, आप तो और उलझ जाओगे ना। आप गूगल मैप्स थोड़ी ना हो, आप गूगल मैप्स थोड़ी ना हो। ठीक है सर, तो आप हमें कैसे बुलाओगे? मैं बोलूंगा भैया तुम जहां पर भी खड़े हो ना, ये डायरेक्शन में क्या कर दो, सीधे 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 आते जाओ। आ गए? बोले आ गए सर। अब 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 उसी रोड से आप लोग सीधे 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 आ गए। अब वहीं से आप क्या करो भैया, लेफ्ट ले लो। लेफ्ट ले लिया क्या? बस पहुंच गए, पहुंच गए आप मेरे घर पे।
ठीक है ना। ये कौन था? ये था आप। और ये कौन था? ये था किशोर सर, है ना, फ्रॉम एमबी, बोले तो Magnet Brains. ठीक है सर। सर एक बात बोलें क्या? मैंने बोला बोलो। सर ये मैग्नेट ब्रेन को ना आपको स्टार के अंदर रखना चाहिए। मैंने बोला यार मैं भी वही सोच रहा था, मैं भी वही सोच रहा था। चलो तो ये रख दिया मैंने इसको स्टार के अंदर, ठीक है, ठीक है सर, बढ़िया। Sir Kishore sir from Magnet Brains, okay sir. Sir आपके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? सीधा आना पड़ेगा, फिर ऊपर जाना पड़ेगा। ऐसे ही हम क्या करते हैं, कोऑर्डिनेट सिस्टम को डिफाइन करते हैं विद टू पैरेलल लाइंस, नहीं परपेंडिकुलर लाइंस। ये दोनों लाइंस कैसी हैं, पैरेलल है या परपेंडिकुलर है? सर परपेंडिकुलर लाइंस है। कैसी है भैया? दो लाइन से डिस्क्राइब होती है ये, और दोनों परपेंडिकुलर होती है एक दूसरे के। ये वाली लाइन को आप लोग बोलते हो हॉरिजॉन्टल लाइन, ये वाली लाइन को आप बोलते हो वर्टिकल लाइन। ये ऐसी वाली जो लाइन गई है ये हॉरिजॉन्टल लाइन है, ध्यान रखना कौन सी लाइन है, हॉरिजॉन्टल लाइन। और ये वाली लाइन कौन सी भैया? ये वर्टिकल लाइन है। समझ रहे हो चैप्टर का मतलब? चैप्टर का मतलब समझ रहे हो कि नहीं वो बताओ। ये आप थे, वो मेरा घर था और आप मेरे घर आना चाह रहे थे। मैं यहां से एकदम ऐसे कैसे बुलाऊंगा यार, कैसे बुलाऊंगा? बीच में घर भी तो होंगे, बहुत सारे दुकानें होंगी, नाला होगा, नदी होगी। तो एक रोड पकड़ के आप मेरे घर पे आए और वहां से एक स्ट्रीट पड़ी और लेफ्ट से आप सीधा आ गए मेरे घर पे, ठीक है ना, ठीक है। मतलब कैसे आए आप? ऐसे आए, ऐसे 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 सीधे चले और यहां से आप एकदम ऊपर हो गए, तो ये पहुंच गए मेरे घर पे। समझ में आया क्या? बिल्कुल सर बिल्कुल। तो यही coordinate geometry है। हॉरिजॉन्टल लाइन और वर्टिकल लाइन, दो लाइंस का हम बहुत ज्यादा यूज करते हैं इस चैप्टर में। तो चलो पहले तो हम लोग ये समझ लेते हैं कि भैया ये चैप्टर के बारे में बताया कौन ने। तो यहां पर चैप्टर के बारे में बताया है आपको रेने डेस्कार्ट सर ने। अब ये रेने डेस्कार्ट सर ने क्या कहना था और ये थे कौन, ये कौन है सर, कौन है सर? किशोर सर बोले तो सुना है सर, Magnet Brains बोले तो सुना है सर, ये रेने डेस्कार्ट जी कौन है? मैंने बोला मैं बताऊंगा ना, इनका introduction दूंगा मैं, क्यों टेंशन ले रहे हो, इसीलिए तो मैंने लिखा introduction रेने डेस्कार्ट्स। ओके, तो यहां पर भैया जो बातें चल रही हैं वो ये चल रही हैं कि he was the French mathematician.
ध्यान रखना, ऑफ सेवनटीन्थ सेंचुरी के हैं ये, who introduce the Cartesian system. क्या होता है मैं लेके आया हूं, डोंट वरी, मैं लेके आया हूं कि भैया कार्टेशियन सिस्टम क्या होता है, तो डोंट वरी उस बात से, है ना, कि कार्टेशियन सिस्टम के बारे में इन्होंने इंट्रोड्यूस किया था of coordinates for describing the position of a point in a plane. समझ गए बात को? समझ गए सर। अब ये देखो, ये जो बोर्ड है ये भी तो एक प्लेन है ना अभी आपके लिए। प्लेन का मतलब वो वाला प्लेन नहीं होता, यहां पर शू, वो वाला प्लेन नहीं है। प्लेन का मतलब है एक ऐसा प्लेन जिसमें कि भैया आपके पास अगर कोई भी एक पॉइंट है तो आप उसकी पोजीशन डिस्क्राइब कर दो, है ना। जो आप जमीन पे चलते हो ये भी प्लेन है। प्लेन सरफेस और कर्व्ड सरफेस आप बहुत अच्छे से जानते हो भैया, प्लेन सरफेस और रफ सरफेस, प्लेन मिरर भी है आपके घर में, ठीक है। ज्यादा अपन फिजिक्स में नहीं घुस रहे अपने को, क्योंकि मैथ्स पढ़ना है। ओके सर, डन। तो यहां पर आपको रेने डेस्कार्ट सर ने क्या बताया था कि एक फ्रेंच मैथमेटिशियन थे सेवनटीन सेंचुरी के, जिन्होंने इंट्रोड्यूस किया था कार्टेशियन सिस्टम के बारे में of coordinates, Cartesian system of coordinates, ठीक है, for describing the position of a point, for describing the position of a point in a plane, ठीक है सर। अब यहां पर बहुत ज्यादा ध्यान से समझना। This idea has given rise to an important branch of mathematics known as coordinate geometry. तो जो इनका आइडिया था ना, यहां पर भैया बहुत ज्यादा काम आया एक इंपॉर्टेंट ब्रांच ऑफ मैथमेटिक्स में, जिसका नाम है coordinate geometry. ठीक है, समझ गए? समझ गए सर। तो भैया रेने डेस्कार्ट सर ने बहुत बड़ा ही क्या किया है हमारे लिए, काम किया है। तो इनके लिए सर एक हार्ट तो बनता है। मैंने बोला कौन से कलर का? बोले सर इन्होंने काम तो बढ़िया किया है, व्हाइट कलर का हार्ट बनाते हैं इनके सर इनके लिए। मैंने बोला ठीक है यार, तुम बोल रहे हो इसलिए। सर ये आपका दिल तो अच्छा बनता नहीं है। मैंने बोला ट्राई तो करता हूं यार, ठीक है, कैसा भी है मेरा दिल है, है ना। लो भैया पूरे पे बना दिया। बोले ये बात की सर आपने बढ़िया तरीके से, आप इसको भर दो अच्छे से। लो भैया भर भी दिया। तो ये जो हार्ट है ये सबसे पहले तो, ये सबसे पहले तो लाइक कर दो अभी और कमेंट भी कर दो अभी कि ये जो हार्ट है ये किसके लिए है, है ना। और आप और मैं जानते हैं कि ये जो हार्ट दिया गया है हमने, ये रेने डेस्कार्ट सर को दिया हुआ है। क्यों? क्योंकि इन्होंने भैया बहुत अच्छा काम किया है, आप भी काम करो तो आपको भी हार्ट मिल जाएगा। ठीक है सर, रिटर्न। इतनी बात तो सर बहुत गहराई से हम लोग समझ गए कि रेने डेस्कार्ट सर ने बहुत ही बढ़िया तरीके से काम किया था। इनका कहना था सर कि आप तो मेरे को पॉइंट बता दो बस, मैं आपको पोजीशन बता दूंगा।
समझ में आया? इनकी मदद से हम लोग क्या करते थे कि अगर हमें पॉइंट की पोजीशन बतानी रहती थी तो हम बता देते थे, बस आप तो पॉइंट बता दो, how far is the left और वो कितना दूर है, बस उस हिसाब से हम लोग क्या कर देते थे, पॉइंट की, अ, डिस्क्राइब कर देते थे पोजीशन को। चलो अब बात आ जाती है भैया किसकी, कोऑर्डिनेट्स की, कि यार ये कोऑर्डिनेट्स क्या होते हैं। अच्छा भैया ध्यान से समझेंगे कि ये कोऑर्डिनेट्स क्या होते हैं। In mathematics coordinates are a set of number that specify the position of a point in a coordinate system. अब बात को समझो, मैथमेटिक्स में कोऑर्डिनेट्स का मतलब होता है सेट ऑफ नंबर्स, मतलब ये ऑब्वियसली एक नंबर तो नहीं है, ये सेट ऑफ नंबर्स है। यहां पर एक नंबर होगा कॉमा, यहां पर एक नंबर होगा, ये होते हैं कोऑर्डिनेट्स आपके। एक होता है एक्स का मेंबर और एक होता है वाई का मेंबर, उसके बारे में अभी कार्टेशियन सिस्टम में बताऊंगा, लेकिन आप बस बात को समझते चलो अभी कि यहाँ चलती क्या है, फिल्म क्या चल रही है, ठीक है, फिल्म क्या चल रही है। क्योंकि देखो शुरुआत में फिल्म को जानने में उलझन होती है कि यार ये एकदम से एकदम से स्टार्ट भी नहीं हुई फिल्म और एकदम से एक्टर आया और गोली मार दी है, सीन क्या चल रहा है। फिर धीरे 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 पता चलता है कि भैया वो तो एक्टर का दुश्मन था, और वो दुश्मनी पूरी आपको बताते हैं भैया कि कैसे आपको वो दुश्मन बना उसका। समझ में आ रही है बात? समझ में आ रही है सर। तो बस मैथमेटिक्स में कोऑर्डिनेट्स क्या है, सेट ऑफ नंबर्स हैं जो क्या स्पेसिफाई करते हैं भैया, पोजीशन उस पॉइंट की कोऑर्डिनेट सिस्टम में। समझ में आई बात? बिल्कुल आई सर। अब यहां पर ध्यान से समझो, a number line is a one D. One D का मतलब होता है भैया वन डायमेंशनल, और मैं तो इसको बोलता हूं भैया वन डायरेक्शन, एक डायरेक्शन। अब यहां पर वन डायमेंशनल का मतलब क्या होता है भैया, वन डायमेंशनल का मतलब है कि इसका एक ही डायरेक्शन होगा। अब एक ही डायरेक्शन का क्या मतलब है, मान लो, मान लो एक मेरे पास सीधा रोड, सीधा रोड, सीधा रोड है, मतलब उसमें ना तो लेफ्ट का रास्ता है ना तो राइट का रास्ता है, एक सीधा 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 रोड है, ना लेफ्ट मोड़ सकते हो ना राइट मोड़ सकते हो, ठीक है। और अगर लेफ्ट और राइट में देखोगे तो समुंदर ही समुंदर, सीधा सिर्फ एक क्या है भैया, एक रोड है। लेफ्ट मुड़े कि समुंदर में गए, राइट मुड़े कि समुंदर में गए, ठीक है। तो मेरे पास भैया एक ही ऑप्शन है कि मैं तो सीधा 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 चलूं, ठीक है, और यहां तो फिर मैं पीछे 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 चलूं, मैं क्योंकि ऐसे ही चल सकता हूं, या तो आगे जाऊंगा और या तो फिर वापस आ जाऊंगा, क्योंकि मेरे पास तो क्या है भैया, एक ही डायरेक्शन है, एक ही डायमेंशनल है, वन डी है। समझ में आई बात? देख रहे हो ना, मैं ऐसे ही चल रहा हूं क्योंकि मेरे को मालूम है अगर मैं लेफ्ट गया या अगर मैं राइट गया तो मैं सीधा समुंदर में जाऊंगा। डन सर। तो a number line is a one D, एक dimensional coordinate system. A real number that matches the location of a point along the number line is called coordinates of a point. ठीक है सर।
अब समझना ध्यान से, कोऑर्डिनेट सिस्टम तक की तो बात आ गई। अब रियल नंबर, एक ऐसा रियल नंबर जो मैच कर जाता है उस लोकेशन ऑफ अ पॉइंट से अलोंग द नंबर लाइन, उसको हम लोग बोलते हैं भैया कोऑर्डिनेट ऑफ अ पॉइंट। अब इस बात को और ज्यादा ध्यान से समझो, बात फिर से वही होगी, बात फिर से वही होगी, लेकिन इस बार बस चीज बदल जाएगी, ठीक है। इस बार बस थोड़ी सी क्या बदल जाएगी, चीज बदल जाएगी। अब, अब हम लोग बनाएंगे एक मस्त सी डॉल जिसके बाल नहीं होंगे। अरे सर एक ऐसी डॉल बना रहे हो आप? हाँ भाई पहले ही बता रहा हूं, मेरी ड्राइंग बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, ठीक है ना। हाँ सर वो तो जानते हैं हम लोग, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने बोला अरे यार ऐसा मत बोलो यार। चलो भैया, तो ये बनाई मैंने क्या, डॉल, और इसका नाम क्या है, डॉली। इसका नाम क्या है, डॉली, ठीक है भैया। ये डॉली है। सर एक काम करो ना, मैंने बोला क्या सर, इसके हेयर्स भी बना दो ना। मैंने बोला लो भाई हेयर्स भी बना दिए। बोले ठीक है सर, आप बढ़िया लग रही है, cool sir cool, okay done. अब डॉली को मेरे से मिलना है भैया, डॉली को मेरे से मिलना है। ध्यान से समझना, ये क्या है भैया, ये मेरी स्टूडेंट है, डॉली मेरी स्टूडेंट है, ठीक है। और डॉली को मुझसे मिलना है, और मेरा घर ना यहां पर है। मेरा घर कहां पर है भैया, यहां पर है, ठीक है। ये है किशोर सर का घर। क्या है ये? चलो एक काम करते हैं, मेरे घर क्यों बुला रहे हैं, एमबी में ही बुलाओ भैया। ये है आपका magnet brains, प्यारा सा magnet brains, बहुत ज्यादा प्यारा सा क्या है आपका magnet brains. अब ये magnet brains आ रही है, अब ये क्या करेगी भैया, अब ये यहां पर उलझ गई रास्ते पर, ठीक है। तो मैं इसको बोलूंगा, मैं इसको बोलूंगा कि भैया यहां पर ना डॉली, तू जहां पर भी खड़ी है ना भैया, वो है तेरा क्या, रेफरेंस पॉइंट। जहां से भी हम लोकेशन को देखना शुरू करते हैं ना, वो हो जाता है हमारा रेफरेंस पॉइंट। मतलब जहां से भी हम खड़े हुए हैं, अब जहां पर खड़े हुए हो और जहां पर जाना है, तो जहां पर खड़े हुए हो उसको आप बोलते हो क्या, रेफरेंस पॉइंट, ठीक है, ठीक है। अब ये आपका क्या रेफरेंस पॉइंट है। अब यहां से आप क्या करोगे, अब डॉली को, मैं तो ये ऑफिस में बैठा हुआ हूं अभी, डॉली आना चाह रही है। अब डॉली क्या करेगी, किशोर सर को कॉल करेगी, हेलो किशोर सर, सर मैं आपसे मिलने आना चाह रही हूँ सर, मैं, मेरे को ना डाउट है। तो मैंने बोला सर आ जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। बोले सर लेकिन कहाँ पे आना है? मैंने बोला Magnet Brains में आना है। ठीक है ठीक है सर मैं आ रही हूँ, लेकिन सर यहाँ पर ना राइट साइड में मैं देख रही हूँ तो सर बहुत सारे घर बने हुए हैं और बहुत सारी शॉप्स बनी हुई है, तो सर क्या करना है? मैं उसको बोलूंगा कि सुनना, ये इस हाथ में रखा फोन, हाँ हाँ डॉली देखो भैया एक घर दिख रहा होगा, हाँ हाँ उसको छोड़ दो, ठीक है। दूसरे घर एक शॉप दिख रही होगी उसको छोड़ दो, ठीक है। फिर एक शॉप दिख रही होगी उसको भी छोड़ दो, ठीक है। फिर एक शॉप दिख रही होगी उसको भी छोड़ दो, फिर घर दिख रहा होगा उसको भी छोड़ दो, फिर Magnet Brains आ जाएगा सीधा। अच्छा ठीक है सर, ठीक है सर मैं आ रही हूं, मैं आ रही हूं सर, मैं आ रही हूं, ओके सर। सर मैं आई सर, मैं घर पे पहुंची सर, एक घर छोड़ दिया मैंने सर, दूसरे पे शॉप आ रही है सर, सर उसी से जुड़ी एक और शॉप है सर, उसी से जुड़ी एक और शॉप है सर, एक फिर घर पे आया, हाँ मैंने बोला और आ गया और आ गया, बोले अच्छा ओके सर दिख गया Magnet Brains प्यारा सा, सर पहुंच गई मैं Magnet Brains में। अब सर आप आ रहे हैं या फिर मैं अंदर आ जाऊं? मैंने बोला अंदर आ जाओ, अंदर आ जाओ। तो यहां पर आपको क्या मिलेंगे भैया? यहां पर आपको किशोर सर मिलेंगे, ठीक है, समझ में आ गई बात। तो ये चीज होती है, हम ऐसे बताते हैं एक डायरेक्शन में कि हम कहां पर कहां से क्यों जाना है और कैसे हम जा पाएंगे। ये क्या गई, ये सीधा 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 गई ना। अच्छा एक चीज तो सर ये हो गई, एक चीज तो बढ़िया तरीके से समझ में आ गई। अब मैंने बोला बहुत बढ़िया, अब दूसरी चीज समझते हैं। चल अभी डॉली को हमने आगे पहुंचाया था, ठीक है ना, अभी डॉली को हमने आगे पहुंचाया था, ठीक है। अब आप ऐसा मान के चलो कि आप ना बहुत ज्यादा ध्यान से, बहुत ज्यादा ध्यान से समझना आप लोग चीजों को, ठीक है, ठीक है सर, ठीक है। अब यहां पर होगा क्या सीन कि डॉली ना आगे पहुंच गई बहुत। डॉली भैया समझदार, उसने किसी को कॉल नहीं किया और वो पहुंच गई कहां पर, सीधा सीधा।
डॉली हवा में नहीं है, डोंट वरी, अभी यहां पर आ गई, ठीक है, ठीक है। अब डॉली पहुंच गई कहां पर, यहां पर। तो उस हिसाब से देखा जाए तो अब इसका रेफरेंस पॉइंट ये हो गया भैया, ठीक है। अब हम इसको कैसे बुलाएंगे, बोले सर अब हम इसको, बात तो सही है यार कि कैसे बुलाएंगे, तो चलो अपन बोलेंगे डॉली तुम वहां भी कहां पर खड़ी हो, वो बोलेगी सर मैं इस इस शॉप पे खड़ी हूं, मैं इस इस शॉप पे खड़ी हूं, ठीक है भैया। चलो अब डॉली बोलेगी कि भैया मैं इस इस शॉप पे खड़ी हूं, अब कहां पे आना है, मैं बोलूंगा भैया ध्यान से समझना, एक घर छोड़ो, ठीक है। अब ज्यादा आगे पहुंच गई हो डॉली तुम तो, तुम तो बहुत ज्यादा आगे पहुंच गई हो। अच्छा तुम समोसे की दुकान पे हो, अरे यार समोसे की दुकान पे क्या कर रही हो, समोसे की दुकान तो Magnet Brains से बहुत ज्यादा आगे। अरे यार एक काम करो, अब पीछे आना पड़ेगा, तुम तो बहुत ज्यादा आगे पहुंच गई। अच्छा सर ऐसा कुछ हुआ है क्या, ठीक है सर, तो सर पीछे आ रही हूं सर, एक शॉप छोड़ गई सर, दूसरी छोड़ दी है सर, सर तीसरी छोड़ दी। मैंने बोला हाँ हाँ बस बस थोड़ा सा आगे आओ, Magnet Brains दिख गया। तो ये एक ही डायरेक्शन में चल पा रही है डॉली, या तो यहां से यहां जा पाएगी, या तो यहां से यहां पाएगी, या तो यहां से यहां जा पाएगी, या तो यहां से यहां पाएगी, उड़ थोड़ी ना पाएगी, उड़ थोड़ी ना पाएगी भाई, नहीं उड़ पाएगी सर। तो बस एक ही डायरेक्शन है यहां पर इसका कि या तो वो बिल्कुल सीधा जा सकती है या तो वो लेफ्ट आ सकती है बस। तो ये हो गया इसका रेफरेंस पॉइंट, और जहां से ये अपनी जर्नी शुरू करती है वो हो गया उसका रेफरेंस पॉइंट। रेफरेंस पॉइंट से भैया जैसे उसको Magnet Brains आना है तो वो सीधा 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 करके आ जाएगी। हम उसको बताते जाएंगे कि भैया पहले घर आएगा, उसको उस पर नहीं जाना तुम्हें, फिर शॉप आएगी, फिर शॉप आएगी, फिर शॉप आएगी, फिर घर आएगा, फिर Magnet Brains आएगा, वहां पर मिलने वाले किशोर सर। ऐसे हम किसी को भी अपना एड्रेस बताते हैं, एड्रेस भी हम बिल्कुल इसी तरीके से बताते हैं, ठीक है। तो ये बात आ गई समझ में, बढ़िया तरीके से आ गई सर। चलो अब ये सारी चीजें हो जाने के बाद ईच कोऑर्डिनेट, यहां पर हर एक कोऑर्डिनेट जो भी होगा ना वो आपको बताएगा, tells you how far the point is to the left if negative और how far the point is to the right if positive. अब बहुत ज्यादा ध्यान से यहां पर तो चलो ठीक है, डॉली चली जा रही थी, चलती जा रही थी, चलती जा रही थी। अब एक केस ऐसा भी होगा, ध्यान से समझना। यहां पर सबसे पहले तो समझो कोऑर्डिनेट्स की, कोऑर्डिनेट्स का मतलब क्या होता है। कोऑर्डिनेट का मतलब होता है भैया वैल्यू ऑफ एक्स और Y, value of X and Y, जो हम कार्टेशियन सिस्टम से देखते हैं, जो हम कोऑर्डिनेट एक्सिस से देखते हैं, जो हम एक्स वाई प्लेन से देखते हैं, वो होती है यहां पर एक्स वाई की वैल्यूज, ठीक है सर। अब मतलब सर हम लोग बढ़िया तरीके से समझ गए, ये पूरा जो किस्सा था वो भी समझ गए, ये पूरा जो किस्सा था वो भी समझ गए, लेकिन मेरे हिसाब से सर आपको एक बार और बताना चाहिए। मैंने बोला स्क्रीनशॉट ले लो, फिर से बताता हूं, है ना, ठीक है सर। अब बात को इधर से जरा ध्यान से समझना।
आपको जो मैं समझाना चाह रहा हूं वो ये बात है भाई कि अगर अपन लोग अब पूरी पूरी अच्छे से बात करें तो ग्राफ में आप क्या करते हो, दो परपेंडिकुलर लाइंस बनाते हो। एक तो होती है हॉरिजॉन्टल लाइन और दूसरी होती है कौन सी आपकी वर्टिकल लाइन। अब इधर से आप बताते हो कोई भी पॉइंट को डिस्क्राइब कर देते हो, मतलब कैसे, वो ऐसे किशोर सर कि आपके पास ये होती है कौन सी एक्सिस, एक्स एक्सिस, और ये होती है कौन सी एक्सिस, वाई एक्सिस। ये नेगेटिव ऑफ एक्स एक्सिस और ये पॉजिटिव ऑफ एक्स एक्सिस, ये आपकी वाई एक्सिस और ये आपकी नेगेटिव ऑफ वाई एक्सिस, ठीक है। अब अगर मेरे पास कोई भी पॉइंट है, लेट से मेरे पास ये वाला पॉइंट है, इधर पड़ा हुआ है, है ना, तो इधर पॉइंट बताने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा सर, यहां का पॉइंट आपको बताने के लिए आपको यह बताना पड़ेगा कि वो सर ऊपर से कितना दूर है और नीचे से कितना दूर है। अब आप समझो ये पॉइंट इधर से एक्स एक्सिस से कितना दूर है और वाई एक्सिस से कितना दूर है, ऐसे ही बोलोगे ना, लेकिन असल में आप गलत बोलते हो, आप गलत बोलते हो। अगर हम वाई एक्सिस से डिस्टेंस को देखते हैं, अगर हम वाई एक्सिस से डिस्टेंस को देखते हैं तो हम एक्चुअली उसको देखते हैं एक्स एक्सिस से। भाई अगर आपको वाई एक्सिस से इसकी दूरी देखना ही ना, अगर आप इस पॉइंट को वाई एक्सिस से देखना चाह रहे हो ना, तो ये जो दूरी आपने निकाली है तो एक्स एक्सिस की निकाली है, ये जो दूरी। अच्छा अब समझो, अब समझना बात को, ये है वन, ये है टू, ये है थ्री, ये है फोर, ये है फाइव, ये है सिक्स, ये है सेवन, है ना, लगभग लगभग, चलो ठीक है, ये है एट और ये है नाइन और ये है आपका टेन, ठीक है। अब मैं तो बोल रहा हूं कि अगर आप वाई एक्सिस से इसकी दूरी देख रहे हो, मतलब आप एक्स एक्सिस से डिस्टेंस देख रहे हो। अगर आप वाई एक्सिस से इस पॉइंट की दूरी देख रहे हो तो वो दूरी को बताएगा हमारा एक्स वाला भाई। अच्छा एक्स वाला भाई जरा बताना इस पॉइंट से वाई की दूरी कितनी है, ध्यान से समझना। अगर आपको उस पॉइंट की दूरी बतानी है वाई एक्सिस से, इस पॉइंट की दूरी आप वाई एक्सिस से बताते हो, मतलब आप एक्स की बात कर रहे हो। इस पॉइंट से अगर वाई एक्सिस की दूरी बता रहे हो मतलब आप एक्स की बात कर रहे हो भाई, ठीक है। तो यहां पे आप एक सेंटीमीटर, इतने को आप मान लो एक सेंटीमीटर लगभग लगभग, ठीक है। तो ये सात तक है तो ये सेवन सेंटीमीटर हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, हो जाएगा सर। और अगर आप एक्स एक्सिस से डिस्टेंस देखते हो, अगर आप एक्स एक्सिस से डिस्टेंस देखते हो ना, तो आप बात करते हो असल में वाई एक्सिस की, ठीक है। मतलब मान लो जैसे ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, और चलो ये फाइव है, ये सिक्स है।
यहां कहीं फाइव है, यहां कहीं सिक्स है। तो यहां से आपने बताया तो यहां आपसे आपको पता चला कि भैया ये तो सिक्स सेंटीमीटर निकला। समझ में आई बात? ठीक है सर। तो आप लोग अब इसको पूरे को कैसे इस्तेमाल करते हो, वो ऐसे इस्तेमाल करते हो कि भैया एक्स एक्सिस से अगर देखा जाए तो ये सेवन है, ठीक है, वाई एक्सिस से देखा जाए तो ये कितना है, सिक्स है। और पहले एक्स का मेंबर लिखाता है, पहले एक्स का मेंबर लिखाता है, बाद में वाई का मेंबर लिखाता है भैया, ठीक है। आप लोग यही बताओगे कि एक्स से ये कितना दूर है, इधर से कितना दूर है और इधर से कितना दूर है, मतलब लेफ्ट टू राइट और टॉप टू बॉटम, ठीक है सर, बस यही बताना है। और अगर कोई पॉइंट नेगेटिव है तो उसका बताना है। Each coordinate tells you how far the point is to the left. अगर नेगेटिव है, अगर नेगेटिव है तो लेफ्ट से वो कितना दूर है, है ना, लेफ्ट अगर आपका नेगेटिव है तो, और how far the point is to the right अगर पॉजिटिव है तो। मतलब भैया अगर पॉइंट आपका नेगेटिव हुआ, मान के चलो अगर पॉइंट आपका नेगेटिव हुआ, मतलब कहीं यहां पर, यहां पर पॉइंट आ रहा है, और यहां पर आप तो ये चीज जानते हो भैया कि यहां पर आपके पास क्या होती है, नेगेटिव में वैल्यूज होती है, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, ठीक है, ठीक है। एक काम करते हैं, सिक्स को थोड़ा इधर ले लेते, चलो इधर ले लिया, माइनस सिक्स, और ये हो जाएगा आपके पास माइनस का वन, माइनस का टू, माइनस का थ्री, माइनस का फोर, माइनस का फाइव, ठीक है। तो अगर आप लोग अब बात करोगे ध्यान से तो आप लोग ये देखोगे भैया कि यहां से लेकर यहां तक की दूरी कितनी है, है ना, और यहां से लेकर यहां तक की दूरी कितनी है। समझ में आ रही है बात? समझ में आ रही है सर, बढ़िया तरीके से समझ रहे हैं। तो बस यही बात है, यही बात है, आपको वो पॉइंट की दूरी बतानी है एक्स एक्सिस से भी और वाई एक्सिस से भी। लेकिन अगर इस पॉइंट की दूरी आप वाई एक्सिस से बताते हो, अगर इस पॉइंट की दूरी बोल रहे कि भैया वाई एक्सिस से इस पॉइंट की दूरी कितनी है, मतलब आप एक्स की बात कर रहे हो वहां पर। इस पॉइंट की दूरी वाई एक्सिस से कितनी है, मतलब आप एक्स एक्सिस की बात कर रहे हो, तो कितनी है भैया, माइनस सिक्स है, ठीक है। इस पॉइंट की दूरी एक्स एक्सिस से कितनी दूर है, देखो perpendicular distance of x axis is y coordinate और perpendicular distance of y axis is x coordinate. Perpendicular distance, देखो ये आपकी वाई एक्सिस है और ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस है। Perpendicular distance of y axis is x coordinate, x से देख रहे हो भैया इसकी distance, and the perpendicular distance of x axis है ना, the perpendicular distance of x axis is your y coordinate, और इसको आप लोग वाई से देखोगे तो ये हो जाएगा आपके पास पांच। देखो एक्स से देख रहे हो ना इस पॉइंट तक, तो आपको ऊपर जाना पड़ेगा। कितना ऊपर गया भैया ये? पांच ऊपर गया, ठीक है। और अगर आप लोग लेफ्ट टू राइट देख रहे हो तो यहां से आप आओगे वाई से, अच्छा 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 अच्छा, ठीक है, फाइव, तो फाइव यहां से देख रहे हो आप असल में, ठीक है। और अगर आप इस पॉइंट की दूरी लेफ्ट टू राइट देख रहे हो तो यहां से आओगे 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 और यहां पे आप देखोगे अरे ये तो माइनस सिक्स है, तो उस हिसाब से हम लोग बता पाते हैं। और आप लोग खुद सोचो, ये एक रेक्टेंगल जैसा दिख रहा है, यहां पर अभी मेरे नंबरिंग थोड़े आगे पीछे इसलिए वो टेढ़ी लाइन जा रही है, I know, पर आप लोगों को जो मैं समझाना चाह रहा हूं वो ये है कि भाई इतना अगर डिस्टेंस आपको पता लगाना है मतलब ये एक्स की बात कर रहे हो आप, और इतना अगर डिस्टेंस आपको पता लगाना है मतलब आप वाई की बात कर रहे हो। सीधी बात, नो बकवास। Perpendicular distance of x axis is your y coordinate, ठीक है, and the perpendicular distance of y axis is your x coordinate. ये समझाना चाह रहा हूं मैं सर, बढ़िया तरीके से, बेहतरीन तरीके से समझ में आ गई सर, बढ़िया भयंकर। आगे बढ़ो सर। मैंने बोला ठीक है भैया आगे बढ़ते हैं। अब कुछ समझते हैं, अब जरा हम लोग कुछ चीज को समझते हैं। अब आप लोग भैया यहां पर हो, ठीक है, फिर से हम किसको बुला रहे हैं भैया? डॉली को बुला रहे हैं। डॉली किसको बुला रहे हैं? डॉली को, ठीक है। अब डॉली को हम फिर से बुला रहे हैं, ठीक है। लेट्स अंडरस्टैंड समथिंग में क्या है। अच्छा अब डॉली को फिर से बुलाओ भाई, फिर से बुलाओ डॉली को, यहां पर बुलाना है। ये है इस बार किशोर सर के घर पे ही बुलाओ डॉली को, है ना, किशोर सर का घर। लो भैया, pure Hindi, pure Hindi, Kishore sir का घर। हड़ा कैसे बुलाओगे? अरे डॉली एक काम करना भाई। बोलेगी क्या? बोलेगी यहां से सीधा आ जाना भाई, पहुंच गई किशोर सर के घर। अच्छा, और जो ये स्ट्रीट है इतनी सारी, इतनी सारी जो स्ट्रीट है बीच में, तो ये नहीं आएगी क्या? सर स्ट्रीट तो आएगी सर, स्ट्रीट तो आएगी, बहुत सारी आएगी। तो आप बताओ भैया कैसे बुलाना है? बोले सर मुद्दा तो भयंकर है। सर एक काम करो, डॉली के पास फोन है क्या? मैंने बोला हाँ होगा। नंबर है आपके पास? मैंने बोला हाँ है। लेकिन मुझे कैसे पता कि वो मेरे घर आ रही है, वो बताएगी ना। हाँ ठीक है, डॉली को बोलते, अरे डॉली अब फोन करो भैया किशोर सर को। ठीक है, फोन निकाला, ट्रुंग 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 ट्रुंग, the number you are calling is currently busy. Kishore sir ने तो फोन ही काट दिया क्योंकि आपको पढ़ा रहे हैं ना वो आपके सामने। ठीक है ठीक है ठीक है, चलो दो बजे फोन लगाया। चलो दो बजे मतलब किशोर सर फ्री हो जाते हैं। अरे ऐसी बात नहीं है यार, चलो किशोर सर फ्री फ्री है अभी, है ना, आपके साथ भी फ्री है, आप ही के साथ तो खड़े हुए फ्री है। डॉली ने आप किशोर सर को फोन लगाया, देखो हेलो किशोर सर, जी सर मैं यहां पर स्ट्रीट वन के पास में खड़ी हूं सर, अब बताइए स्ट्रीट वन पे आना है क्या? बोलेंगे नहीं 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 नहीं, तो ठीक है सर आप मुझे कॉल पे बताते जाइए, मैं आते जाती हूँ, ठीक है। तो सर मेरे को कहां से आना है? मैं बोलूंगा कि मैं बोलूंगा कि एक काम करो, तुम कहां पे हो? बोले सर मैं इधर पे खड़ी हूं सर, मतलब स्ट्रीट वन के पास में, सर स्ट्रीट वन तक आ जाऊं? मैं बोलूंगा हाँ चलो स्ट्रीट वन आ जाओ, लेकिन मुड़ना सर, मुड़ जाऊं, मुड़ जाऊं सर, मुड़ गई सर। मैंने बोला नहीं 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 मुड़ना नहीं है। अच्छा अच्छा सर ठीक है सर। तो सर जैसे ही मैं थोड़ा और आ गई सर, राइट साइड में गली पड़ रही है स्ट्रीट टू, सर वहां मुड़ जाऊं क्या? मैंने बोला नहीं भैया वहां पे भी नहीं, ठीक है सर वो भी छोड़ दिया। सर थोड़ा और आगे स्ट्रीट थ्री पड़ रहा है सर, वहां पे भी नहीं, ठीक है। थोड़ा और आगे सर स्ट्रीट फोर मुड़ गई सर, सर तीसरे नंबर पे आ गई। मैंने बोला अरे वहां आना ही नहीं था, बाहर निकलो वहां से। अच्छा सर स्ट्रीट फोर आ गई सर, स्ट्रीट फोर से सौ और सीधा आना, स्ट्रीट फाइव आ गई सर, मुड़ जाऊं स्ट्रीट फाइव पे? बोले सर किशोर सर आप कितना दूर रहते हो यार, स्ट्रीट सिक्स पे आ गई। मैंने बोला थोड़ा और, थोड़ा और आ गया सर, स्ट्रीट सेवन। मैंने बोला हाँ वही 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 रुक जाओ, वहीं रुक जाओ। अब स्ट्रीट सेवन से लेफ्ट ले लो, स्ट्रीट सेवन से अंदर से लेफ्ट ले लो। हाँ ठीक है सर। सर पहला मकान आ गया, मैंने बोला वहां नहीं आना। सर दूसरा मकान आ गया, मैंने बोला वहां नहीं आना। सर तीसरा मकान आ गया, बोले वहां नहीं आना। सर चौथा मकान आ गया, बोले वहां नहीं आना। थोड़ा और आ गया, पांचवा मकान मेरा ही है भैया, पांचवें नंबर का मकान मेरा ही है, लिखा होगा बाहर किशोर सर का घर। बोले ठीक है सर, पहुंच गई सर, पहुंच गई, ठीक है सर रखती हूँ अभी बाद में बात करती। मैंने बोला भाई क्या है, मेरे घर पे ही तो आई हो, बाद में किससे ही बात करोगी, मुझसे ही तो बात करने आई हो, ठीक है। तो समझ में आई बात, कहानी पूरी समझ में आई। डॉली मेरे घर पे आना चाह रही है और डॉली आपको बहुत अच्छे से मालूम है भाई कि डॉली स्टूडेंट है। ओके डन सर, बिल्कुल बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया तरीके से आ गया। अब आप लोग जरा मुझे ये बताओ कमेंट सेक्शन में कि यहां तक पे अगर डॉली को बुलाना है तो क्या बोलोगे? सर राइट ले लो, सीधा सीधा आओ और राइट ले लो, सीधा सीधा आओ राइट ले लो। अभी आपने बोला सीधा सीधा आओ लेफ्ट ले लो, ठीक है, और सीधा सीधा आओ। अच्छा मान लो अगर डॉली कहीं यहां पे पहुंच गई, डॉली अगर बहुत ज्यादा ही आगे पहुंच गई, अगर इस पॉइंट पे पहुंच गई, तो अब उसको यहां पे कैसे बुलाओगे? बोलेंगे सर जहां पे खड़ी हो ना वो बहुत ज्यादा आगे पहुंच गई, पीछे आओ। हाँ ठीक है, पीछे आ गई, अब यहां से राइट ले लो, बस ये पहुंच गई। अच्छा अगर यहां पे बुलाना है तो बोले अरे यहां पे आ गई क्या, एक काम करो पीछे आओ, हाँ ठीक है आप लेफ्ट ले लो, तो यहां पे आ गई। मतलब कि आपके पास क्या है, आपको पॉइंट की पोजीशन बताने के लिए आपको लगते हैं चार डायरेक्शन। देख पा रहे हो, डॉली जब यहां पे थी तो यहां तो वो सीधा जा सकती थी, डॉली जब यहां पर थी तो यहां तो वो सीधा जा सकती थी, और फिर यहां पर चली जाती तो किशोर सर का घर आ जाता, है ना, मतलब इस डायरेक्शन में, ठीक है। अब जब डॉली यहां पे थी तो वो लेफ्ट पीछे की ओर आई, ठीक है।
और यहां पे जाने के लिए तो चलो ठीक है ये डायरेक्शन है, लेकिन अगर उसको यहां पर जाना था तो पीछे आके फिर वो नीचे गई, मतलब ऐसा। अब जरा कमेंट में बताओ भैया कि ये क्या है, ये क्या है। अब चीजें सर बहुत ज्यादा क्लियर हो रही हैं सर, ये जो भी है ना सर बहुत बार देखा है इसको सर, और इस बार सर इसको नहीं छोड़ेंगे क्योंकि सर इस बार ये इधर नहीं इधर बैठेगा, बहुत बार भी देखा है। अच्छा सर एरो का मतलब ये डायरेक्शन बताता था, मतलब अभी तक कि इस डायरेक्शन में जा रहा है, इस डायरेक्शन में जा रहा है, इस डायरेक्शन में जा रहा है या फिर इस डायरेक्शन में जा रहा है। समझा सर? अब अब समझ में आ रही है सर, अब क्लियर हो रही है चीजें, समझ गए बात को। तो यही थी कुछ चीजें जो मुझे समझानी थी आपको, ठीक है। अब आ जाओ भैया एक चीज और समझो। अब क्या है सर ये, अब ये है सिटिंग प्लान। जो आपका सिटिंग अरेंजमेंट होता है ना स्कूल में, जो आपका सिटिंग अरेंजमेंट होता है ना, कब कब सर एग्जाम्स में होता है sitting arrangement, sitting arrangement sir exams में बहुत होता है, ठीक है। अब जब आपका सिटिंग अरेंजमेंट होता है और मान लो आपको बैठाया जा रहा है यहां पर, आपको बैठाया जा रहा है यहां पर, तो अब आप टीचर से समझोगे कैसे कि यार मुझे पोजीशन कौन सी मिली है, मुझे पोजीशन कैसी मिली है। तो आपको वहां पर जानने के लिए यह जानना पड़ेगा कि कौन से रो में कौन सा कॉलम, कौन सी रो में कौन सा कॉलम, तब जाके तो मैं सीट बता पाऊंगा ना। अब इतना बड़ा एग्जाम हॉल होता है, इतनी सारी टेबल होती है, वैसे ही सर एग्जाम में इतना टेंशन होता है, और सर जाके सीट ढूंढो, अच्छा एक एक रोल नंबर चेक करो, अच्छा ये नहीं यार ये नहीं है, अच्छा ये है नहीं यार ये भी नहीं है, अरे यार ये भी नहीं है, अच्छा तेरे पीछे था क्या मेरा, नहीं नहीं वो भी नहीं है, चल छोड़, अच्छा ये भी, अरे यार कैसे पता लगाऊं। तो इतना कंफ्यूजन से बचने के लिए आपको मैम सीधा बताती कि भैया इस रो में चले आओ और इस रो में इधर चले आओ, आपकी फाइव नंबर की सीट है, ठीक है। अब वो चीजें होती कैसी हैं, ऐसा ही कुछ एक एग्जाम हॉल है। अरे ये जो रेक्टेंगल बने हुए हैं ना, ये एक एक टेबल है, ये एक एक टेबल है आपकी, ठीक है, समझ गए। अब आपको यहां पर बैठाया हुआ है, यहां पर आपको बैठाया हुआ है। इस बार भी हम किसी को टारगेट करेंगे, डॉली को। डॉली की जो अरेंजमेंट है भैया यहां पर है, डॉली की जो सिटिंग है वो यहां पर है। अब डॉली को अपने को पहुंचाना है, ठीक है सर। सर देखो ये जो होती है ना, ये आपकी होती है रोज, ये सारी रोज है, मतलब ये पहली रो हो गई, ये दूसरी रो हो गई, ये तीसरी रो हो गई, ये चौथी रो हो गई, और ये पांचवी रो हो गई, और ये छठवीं रो हो गई, रोज है ये, ठीक है। रो वन, ये दूसरी रो, रो टू, ये तीसरी रो, रो थ्री, ये रो फोर, ये रो फाइव और ये रो सिक्स। अब सर एंट्रेंस तो यहां पर है सर, ये सर एग्जाम का क्या है भैया, गेट है।
ये एग्जाम का क्या है सर, गेट है। अब यहाँ से सर डॉली एंटर कर गई, अब डॉली एंटर कर गई, यहाँ पे मिली मैडम। अब जो मैडम डॉली को बता रही है कि भैया एक काम करो, तुम कौन सी रो में पहुँच जाओ, सीधा पांचवी रो पे पहुँच जाओ, ठीक है सर, पांचवी रो में पहुँच गई, मतलब फर्स्ट आप, आपको वो बताएगी भैया कि पांचवें रो पे आपका छठवें कॉलम, पांचवी रो में छठवां कॉलम है ना, पांचवी रो में छठवां कॉलम, या पांचवी रो बताएगी या छठवां कॉलम बताएगी, लेकिन ऐसे नहीं उलझाएगी आपको, ध्यान से समझना। या तो बताएगी नंबर ऑफ रो, या तो वो बताएगी कॉलम के थ्रू। अब अगर रो के थ्रू बताई तो आपको बताएगी भैया कौन सी रो में जाना है, बोली सर पांचवी रो में जाना है, ठीक है, पांचवी रो पे पहुँच गए। अब पहली सीट छोड़ दो, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठवीं, छठवीं तुम्हारी है, तो पांचवी रो या तो फिर छठवां कॉलम। और अगर कॉलम के थ्रू वो समझाना चाहेगी तो वैसे समझाएगी कि भैया छठवें कॉलम पे जाओ, ऊपर चढ़ जाओ, ये आ गई तुम्हारी सीट, ऐसे समझा सकती है। मतलब कि इस पॉइंट को बताने के लिए वो क्या क्या गई, वो कितना सीधा गई या वो कितना ऊपर गई। दो डायरेक्शन तो यहाँ पर आपको सीधे सीधे समझ में आ गए कि how far the point is to the left और how far is the point to the right, है ना, और वो कितना नीचे कितना ऊपर है, ये सारी चीजें आपको बताता है कौन, ये सारी चीजें आपको बताता है ये coordinate geometry. तो रोज और कॉलम का भी आपको बहुत अच्छे तरीके से मालूम होना चाहिए। आपको ये पता चल गई कि ये रोज होती हैं, ये कॉलम होते हैं, ठीक है ना। अब अगर आपको यहाँ पर मिला है तो यहाँ पर मिलने से आप गेट पे आए, आपसे बोला भैया कि आप चले आओ फिफ्थ रो पे, फिफ्थ रो पे सीधा सीधा छह नंबर की सीट आपकी है। फिफ्थ रो से अगर देखोगे तो छह नंबर की सीट और सिक्स्थ कॉलम से देखोगे तो पाँचवें नंबर की सीट, ठीक है भैया। यहाँ पर आए, फिफ्थ रो पे जाना है, फिफ्थ रो पे गए, ठीक है, पाँचवें नंबर की सीट, एक छोड़ी, सॉरी फिफ्थ रो पे गए और सिक्स नंबर की सीट, ठीक है, फिफ्थ रो पे गए, पहली सीट, दूसरी सीट, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठवीं, अच्छा यहाँ पर, और मेरा रोल नंबर भी यहीं डला था। या तो वो बोलेगी भैया कॉलम के थ्रू, या तो वो बोलेगी आपको कॉलम के थ्रू कि भैया आप चले आओ जल्दी से सिक्स्थ कॉलम पे, और सिक्स्थ कॉलम से आप कौन सी सीट पे पहुँच जाओ, फिफ्थ पे, सिक्स्थ कॉलम से फिफ्थ, तो पहला कॉलम, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, छठवें कॉलम के बाद पांचवी सीट, एक दो तीन चार पांच, पांचवी सीट डॉली की है। तो वो या तो रो के थ्रू समझा सकती है या तो फिर कॉलम के थ्रू समझा सकती है। कौन? आपकी मैडम जो वहाँ पर एग्जाम हॉल में प्रेजेंट होगी। फिर आपको मस्त तरीके से दिया जाएगा वाटर, पानी पिलाया जाएगा, और पानी पिलाने के बाद सीधा आपको दिया जाएगा एक खाने की ट्रे, वो नहीं दिया जाएगा, वहाँ पर दिया जाएगा एग्जाम का पेपर।
और एग्जाम पेपर देने के बाद आपको मस्त तरीके से बोला जाएगा थैंक यू एवरीवन, और आप सीधा जा चले आएंगे कहां पर, अपने घर पर। समझ गए बात को? तो बस यही होता है भाई, क्योंकि एग्जाम का प्रेशर बहुत ज्यादा तेजी से होता है, इसलिए यहां पर बनाया गया है आपका सेटिंग अरेंजमेंट को इस तरीके से, ताकि आपको चीजों में दिक्कत ना हो। तो यहां पर आपके पास हो जाता है सेटिंग अरेंजमेंट। समझ में आई बात बढ़िया तरीके से? ठीक है सर। तो बस अल्टीमेटली जो कंक्लूजन निकल रहा है यहां से, वो निकल क्या रहा है सर? वो ये निकल रहा है कि sir in the above discussion, जितने भी हमने डिस्कशन किए, you observe that position of any lying in a plane can be, position of any object lying in a plane can be represented with the help of two perpendicular lines. अब बात को बहुत ज्यादा ध्यान से समझो। कोई भी पॉइंट की अगर आपको पोजीशन डिस्क्राइब करनी है तो वो आप कैसे डिस्क्राइब करोगे सर? वो आप डिस्क्राइब करोगे दो परपेंडिकुलर लाइन से, है ना। Any, any objects lying in the plane can be represented with the help of two perpendicular line, जो कि आपकी ये ऑलरेडी खींची हुई है। ये परपेंडिकुलर है इसके, और अगर ये बात करें तो ये परपेंडिकुलर है इसके, इसलिए दो परपेंडिकुलर लाइन। क्यों? क्योंकि देखो ना, एक्स एक्सिस परपेंडिकुलर है वाई के और वाई एक्सिस परपेंडिकुलर है एक्स के, दो परपेंडिकुलर लाइन है। ठीक है, ठीक है सर, समझ गए। किसी भी ऑब्जेक्ट की अगर पोजीशन बतानी होगी तो हम बताएंगे उसको कैसे, परपेंडिकुलर लाइन से, वो भी दो परपेंडिकुलर लाइन से। ठीक है, समझ में गए सर। अब यहां से in the case of dot, in the case of dot you require distance of the dot from the bottom line as well as from the left line. देखो अब यहां पर जैसे डॉट था तो ये डॉट के लिए आपको दो तरीके के डिस्टेंस को देखा गया था, आपने दो तरीके के डिस्टेंस कि भैया वो नीचे से कितना दूर है, वो जो डॉट है वो नीचे से कितना दूर है और वो लेफ्ट से कितना फार है। देखो आप खुद पढ़ो इसको, यही आपने पढ़ा, in case of dot you require distance of the dot from the bottom line as well as from the left line. ठीक है, डॉट के केस में आपने ये देखा कि नीचे से बॉटम लाइन से वो कितना दूर है और लेफ्ट वाली लाइन से वो कितना दूर है, बॉटम वाली लाइन से कितना दूर है और लेफ्ट वाली लाइन से कितना दूर है। ठीक है, फिर से फिर से फिर से, बॉटम वाली लाइन से कितना दूर है और लेफ्ट वाली लाइन से वो कितना दूर है। ठीक है सर, बढ़िया तरीके से समझ में आ रहा है सर, बढ़िया तरीके से समझ में आ रहा है, एकदम बढ़िया बेहतरीन तरीके से। ठीक है, तो ये दोनों पॉइंट तो होगा सर क्लियर।
क्लियर हो गया सर। अब यहां से in case of sitting plan we require the number of column and that of the row. हमें सिटिंग प्लान में क्या-क्या चाहिए होता है? हमें सिटिंग प्लान में चाहिए होता है भैया नंबर ऑफ रो और या तो फिर कॉलम। अगर आप हमें रो या कॉलम बता दोगे तो हम पहुंच जाएंगे अपनी सीट पर। अब आप मुझे कमेंट में बताओ कि अगर आपको, अगर आपको ये वाला पॉइंट समझाना रहा, यहां पर अगर आपकी सिटिंग निकली है ना, डॉली की सिटिंग अगर यहां पर निकली तो अब आप लोग कैसे बताओगे? और ये आपका के टी क्यू है, ठीक है। डॉली की सिटिंग बताओ, चलो एक के टी क्यू, एक के टी क्यू की सिटिंग बताओ, एक मुझे बताओ के टी सी की सिटिंग, और एक मुझे बताओ आपकी सिटिंग कहां होगी। कमेंट में जिसका भी आंसर आएगा मैं उसको पक्का क्या बोलूंगा, वेरी गुड, वेरी गुड, क्योंकि भैया चॉकलेट कैसे ही दूंगा। ठीक है सर, डन सर। ये बात पक्की रही कि डॉली की पोजीशन बता देंगे हम, के टी क्यू की पोजीशन को बता देंगे हम, के टी सी की पोजीशन को बता देंगे, और हम आपकी, बोले तो आप ही की बात चल रही, और आपकी भी पोजीशन को हम बता देंगे। मैंने बोला बस फिर बचा ही क्या, फिर तो कुछ बचा ही नहीं है, ठीक है ना। ठीक है सर, तो ये लोग एग्जाम में कहां कहां बैठेंगे वो बताना है आपको, ठीक है। और उस हिसाब से सर ये तीनों पॉइंट भी हम बढ़िया तरीके से समझ गए। एक बार जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, ले लिया बस। अब क्या है, अब क्या है, अब कुछ भी नहीं है। ऐसे ही हमने coordinate geometry जैसे शुरू किया वैसे ही हम लोग coordinate geometry को खत्म कर देंगे और पता भी नहीं चलने वाला, ठीक है। लेकिन सर हाँ एक बात है, आज जो coordinate geometry पढ़ा ना एकदम बढ़िया तरीके से सर कंसेप्ट क्लियर हुए, लेकिन कंसेप्ट एकदम बढ़िया तरीके से क्लियर हुए। तो मैंने बस वही बोला, यही तो काम है magnet brains का कि आपको प्रोवाइड करना 100% क्वालिटी ऑफ फ्री एजुकेशन किंडरगार्टन से लेकर क्लास 12 तक, अगर आप लोग इंग्लिश मीडियम से हैं तो CBSE बोर्ड, ठीक है सर। सर अगर हम लोग हिंदी मीडियम से हैं तो हमारे लिए कुछ नहीं होगा क्या? मैंने बोला क्यों दिक्कत ले रहे हो, magnet brains चाहता है फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करना, तो आप लोगों को फ्री एजुकेशन तो वो दे के रहेगा। तो इसलिए हिंदी मीडियम वाले बच्चे परेशान ना हो, उनके लिए है magnet brains हिंदी मीडियम, जिसमें क्लास सिक्स्थ से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक पढ़ाते हैं टीचर्स, वो भी हिंदी मीडियम में। सर कौन कौन से बोर्ड कवर होते हैं वहां पर? तो दिल्ली बोर्ड से लेकर यहां पर राजस्थान बोर्ड तक, मतलब Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, और CBSE वाले बच्चों के लिए तो हमारा इंग्लिश मीडियम है ही, ठीक है सर। और साथ ही साथ हमारे कुछ और भी कोर्सेज हैं, आप जानना चाहोगे उसके बारे में तो आइए मैं बताता हूं। जैसे कि वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। आप हमारे यूट्यूब चैनल पे तो आ जाते हैं, लेकिन बिना लाइक और शेयर और सब्सक्राइब करके चले आते हैं, ये कितनी गलत बात है। आज से ये किशोर सर मैंडेटरी करते हैं कि अगर आप लेक्चर में आ रहे हो तो सबसे पहले तो भैया लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो, और साथ ही साथ अगर आप हमें ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पे।
आप लोग अगर YouTube चैनल पे विजिट करते हैं तो प्लेलिस्ट के ऑप्शन में जाएंगे तो वहां पर सारे ही टीचर के कंटेंट एकदम अरेंज्ड फॉर्मेट में पड़े हुए हैं। आप वहां से जाके कोई भी क्लास का कोई भी सब्जेक्ट का लेक्चर बिना परेशानी के ढूंढ सकते हो और वहां से बिल्कुल फ्री में पढ़ाई कर सकते हो। कम्युनिटी के ऑप्शन पे जाएंगे तो वहां से आप लोग Magnet Brains पे अपडेट देख सकते हैं भैया कि Magnet Brains का अपडेट क्या है। ठीक है सर, आप हमारी ऐप डाउनलोड कर सकते हो, वहां पर Grab E-Notes के ऑप्शन में जाएंगे तो वहां से आप हमारे E-Notes अवेल कर सकते हैं, आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं। और E-Notes या ई बुक्स अगर अवेल करने तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डलवा देता हूं ताकि आपको दिक्कत नहीं हो। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय। अपना ध्यान रखें और हमेशा की तरह पढ़ाई करते रहें। Bye bye.